हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं टौप ऐसे कार जो की काफी अमेजिंग है और दोस्तो आप इसे इसली अमेज़ून से खड़ी सकते हैं बहुत ही सस्ते किमत में मातरे 500,000 और 2000 के लिंज में और दोस्तो आपको इस वीडियो के नीचे यानि किस स्टेर्ट से या किस सीटी से आप वouldख आप प्लीज कोमेञ्ट करें और इस वीडियो को लाइक प्लीक जरूर करें तो चल intelligờ स्टो वीडियो शुरू करते हैं तो नंबर वान दोस्तों इसका नाव हिए कर भीथ प्लेसिंग लाइट एंड साउंड दोस्तों यह काफी अमेजिंग साकार आपको मातर तीन सो रुपय में मिल जाएगा और दोस्तों आप इसका साउंड कुछ सुन सकते हैं दोस्तों इसके फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको एक लाइट मिलता है जो की काफी अच्छा लगता है और इसमें आपको एक रिमोट भी मिलता है जो की आप इसे इसली कंट्रों कर सकते हैं अपने रिमोट से और दोस्तो इसमें रिचार्जेवल बैटरी होती है जो की आराउंड 10 से 15 मिनिट तक ये चलता है तो आप इसे इसली चला सकते हैं और इसमें जो साउंड रहता है वो काफी अच्छा लगता है सुनने में दोस्तो इसमें बल्टी कलर लाइट लगे होते हैं जो की काफी अच्छा लगता है देखने में आप इसे इसली एमेजोन से मातरे 300 रुपय में इसली खड़ी सकते हैं और इसका जो रिचार्जेवल बैटरी होता है वो 10 से 15 मिन तक चलता है तो दोस्तो अगर आपको यह खरीदना है तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्किप्शन में आप चेक आउट कर सकते हैं वाकई काफी अच्छा प्रोड़क्ट है यह दोस्तो यह ट्वाइसन कंपनी से आने वाला कार इसका नाम है ग्रेवेटी आर्सी वर्ल कलैमबर कार दोस्तो आपने बहुत सारे रिमोट कंटोल कार देखे होंगे बट इस पर कार का नहीं यह आपको दिवारों पर चलता है और इसकी हाई स्पीड की बात करें दोस्तो यह 10 किलो मिटर पर आबर की स्पीड से चलता है और दोस्तो इसकी बैटरी की बात करें तो यहाँ पर आप 20 से 25 मिनर चार्ज करते हैं तो फुली चार्ज में 10 मिनर तक यह चलेगा और इसमें 2.4 GHz का Remote Control System होता है जो की काफी इसमूच चलता है इसका प्राइस भी बहुत ही अच्छा है ये आपको 500 से लेके 1000 रुपे के अंदर में Amazon और Flipkart दोनों पे मिल जाएगा और दोस्तों आप इसे दिवार पे असानी तरीके से चला सकते हैं और कोई भी आदमी देखेगा तो वो सौक हो जाएगा कि यार ये कैसे चलता है कार तो काफी अच्छा है और इसमें 3D लाइट लगे होते हैं जो की काफी अच्छा लगता है देखने में इसका भी लिंक आपको डिस्किप्शन में मिल जाएगा दोस्तो इसका नाम है जेस्ट फोर टॉय RC चैंपियन हाई स्पीड रेसिंग कार दोस्तो अपने रेसिंग कार वाली गेम या रेसिंग कार वाली अपने चैंपियन देखा होगा जो की आपको टीवी में दिखाता है उसी टाइप का ये है ये आपको इसली एमेजोन पे मिल जाएगा मातर 1100 रुपे में इसकी हाई स्पीड की बात करें दोस्तो तो यहाँ पर 50 किलो मीटर पर आवर की स्पीड से चलता है आप इसे इसली एमेजोन से खड़ी सकते हैं और यहाँ पर 400 mH की बैटरी रहती है जो कि अराउंद 10 से 15 मिनिट तक चलेगा और यह काफी अच्छा है इसे खरीदने के लिए इसका भी लिंक आपको डिस्केप्शन में मिल जाएगा दोस्तो यह ट्वाइसन कंपनी से आने वाला डवल साइड़ एस्टन कार है दोस्तो आपने बहुत सारे एस्टन कार देखे होंगे बट यह कुछ अलग है यहाँ पर आपको हाई स्पीड के साथ साथ एक पावरफुल RC कार भी मिलता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो हाई स्पीड है वो बाड़ा किलो मेटर पर आबर की स्पीड होती है जो कि आराउंड काफी जादा होता है आप इसे आफ रोड में भी चला सकते हैं और छट पे कहीं पे भी चला सकते हैं इसमें आपको 2.4 GHz का Remote Control System मिलता है जो कि काफी स्मूज चलेगा आपका Experience कुछ अलग होगा इस कार को चलाने इसके Range की बात करें तो यहाँ पर आपको 30 मिटर तक Range मिलता है जो कि काफी ज़ादा होता है और दोस्तों इसकी Battery की बात करें तो यहाँ पर Rechargeable Battery मिलता है जो कि आराउंड आपको 30 से 35 मिनिट या 40 मिनिट में चार्ज करना होता है और चार्ज करने के बाद इसली आप इसे चला सकते हैं इसे आप Off-Road में भी चला सकते हैं और कहीं भी चला सकते हैं यह काफी अच्छा स्टंड भी करता है और काफी हाई स्पीड भी है 12 किलो मीटर पर आवर की स्पीड से चलता है तो दोस्तों अगर आपको यह खड़ीदना हो तो इसका भी लिंक आपको डिस्किप्शन में मिल जाएगा अप वहाँ से असानी से खड़ी सकते हैं दोस्तों यह जेस्ट फोर टॉय कंपनी से आने वाला काड़ है यह एस्पोर्ट काड़ है दोस्तों अगर आप ऐसे काड़ ढून रहे हैं जो की काफी लुक बाई अच्छा हो यानि इसका फिनीसिंग काफी अच्छा हो तो यह काड़ आपके लिए बहुत ही बैतरीन है दोस्तों आपको इसमें भी रिमोट मिलता है जो की 2.4 गिगाहट का होता है और इसमें आप ओपनिंग डोर भी कर सकते हैं लाइक आप इसे इसका दरवाजा भी खोल सकते हैं अपने रिमोट कंटोलर से आप इसे इसली रिमोट से कंटोल कर सकते हैं और दोस्तों इसकी स्पीड की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है 5-10 किलोमीटर पर आबर की स्पीड जो की अराउंड काफी ज्यादा होता है और इसकी हाइट और वेट की बात करें दोस्तों तो यह वेट 200 ग्राम का होता है तो काफी अच्छा है यह आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे वीडियो में काफी बड़ा सा है और काफी अच्छा लुक लगता है आप इसे 3-4 कलर में ले सकते हैं सबका अलग-अलग प्राइज है आप देख भी सकते हैं नमबर 6 दोस्तो इसका नाम है रॉक कलोलर आरसी कार दोस्तो आपने रॉक कलोलर का नाम सुना ही होगा जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी अनबॉक्सिंग किया था तो दोस्तो आपको ये काफी अमेजिंग साप कार्ड आपको सिर्फ और सिर्फ 800 रुपय में एमेजॉन पे मिल जाएगा इसमें आपको क्या खासियत मिलता है इसमें जो बैटरी मिलता है वो 1000 mh की होती है जो की अराउंड 20 से 25 मिनिट तक चलता है इसमें जो स्पीड होती है दोस्तो ये आपको ओफ रोड में भी चला सकते हैं इसकी स्पीड की बात करे तो यहाँ पर अराउंड आपको 10 से 15 km पर आवर की स्पीड से चलेगा और गाइस इसमें बहुत सारे वेडियन्ट आते हैं तो लेकिन सबसे सोटा वाला है यानि सबसे सस्ते प्राइज में 800 रुपे से स्टार्ट हो जाता है मैं इसका लिंक डिस्किप्शन में डाल दूँगा आप वहाँ से चेक आउट कर सकते हैं और इसे खड़ीद भी सकते हैं दोस्तो इसका नाम है रोबोट ट्रांसफर्मर रिमोट कंट्रोल कार्ड दोस्तो आपने बहुत सारे मूवी में देखे होंगे कि कोई कार कहीं से आता होगा और वो रोबोट बन जाता होगा सेम उसी टाइप का ये कार है ये ट्रांसफर्मर होता है और रोबोट बन जाता है ये आपको Amazon पे मातर 1000 रुपे के अंदर में मिल जाएगा इसमें 2.4 GHz का रिमोट कंट्रोल होता है और इसका मैं Amazon का एक लिंक दे दूँगा आप गर आप खरीदना चाहते हैं तो आपको ये 500 से अंदर में ही मिल जाएगा आप इसे इसली खरीज सकते हैं इसमें आपको रिमोट कंट्रोल कर दिया जाता है जो कि 2.4 GHz का होता है और इसकी स्पीड भी काफी अच्छी होती है जो कि 10 किलोमीटर पराबर की स्पीड होती है आप इसे इसली एमेजोन से खरीज सकते हैं दोस्तो इसका नाम है डवल साइडेड एस्टेंड कार दोस्तो आपने बहुत सारे एस्टेंड कार देखे होंगे बट इस पर करका नहीं मैंने ये कुछ दिन पहले अनबॉक्सिंग भी किया हुआ था ये काफी हाई स्पीड इसका होता है और इसमें 2.4 गिगाहट का रिमोट कंटोर लगा रहता है और इसके में रिचार्जेबल बैटरी होती है जो कि अराउंड 10 से 15 मेंट तक चलता है और इस स्पीड की बात करें दोस्तो तो यहाँ पर 20 किलोमेटर पॉर आवर की स्पीड से चलता है जो की काफी जादा है दोस्तो आप इसे इसली एमेजॉन से खड़ी सकते हैं वो भी 1000 से लेके 1500 के बीच के अंदर में इसका भी लिंक मैं डिस्किप्शन में डाल दूँगा आप वहाँ से चेक आउट कर सकते हैं और दोस्तो इसमें बैटरी जो लगी होती है वो अराउंट 600 मह की होती है जो कि आप 20 से 25 मिनिट तक चला सकते हैं तो दोस्तो थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो और सब्सक्राइब ज़रूर करें थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो और दोस्तो आप कॉमेंट कर सकते हैं कि आप कि सिटी से हैं ताकि मैं भी जानू कि मेरे जितने भी व्यूवर से कहां कहां से हैं